हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में चिकन सूप बनाने की बहुत ही सिंपल और आसान सी रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत न्यूट्रिशन से भरपूर और बहुत हेल्दी होती है ये सूप, तो एक बार ज़रूर बनाएं। चले कैसे बनाना है सीख लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे 300 ग्राम बोनलेस चिकन लिया हुआ है, जिसको मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसमें 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून लहसुन अदरक की paste, half teaspoon white pepper powder plus half teaspoon काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आपके पास में सफ़ेद मिर्च नहीं है ना, तो आप सिर्फ काली मिर्च ले लीजिएगा। और इसमें half table spoon lemon juice डालिए। और अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है। बेसिकली चिकन को हमें थोड़े मसालों के साथ में मैरिनेट करना है, जिससे ये बहुत अच्छा टेंडर होगा, सॉफ्ट हो जाएगा और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए चिकन हमारा इस तरह से मिल गया है। तो अभी मैं इसको ढक कर तकरीबन 5 से 10 मिनट के लिए साइड पे रखूँगी। नेक्स्ट स्टेप में हमें लेनी है कढ़ाई, जिसमें हमें 1 टेबलस्पून घी या बटर डालनी है, आप ऑयल भी डाल सकते हो। और हल्का सा इसको मेल्ट हो जाने दीजिए। जैसे ये मेल्ट होने लगेगी ना, इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करने हैं, जिसमें 1 बे लीफ ऐड कर रही हूँ मैं, 1 सिनेमन स्टिक और तकरीबन 7-8 पीस मैंने काली मिर्च डाली है साबुत। और अब ये सारा चिकन मैं यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ। तकरीबन 2-3 मिनट मैं इसको फ्लेम हाई कर कर भून लूँगी, जिससे इसका मॉइस्चर निकलने लगेगा और ये अच्छा ड्राई हो जाएगा। प्लस इसका भूनते हुए कलर भी चेंज होगा। तो यहाँ पे लगातार मैं चिकन को फ्राई करती जा रही हूँ। फ्लेम हाई रखी हुई है मैंने और आप देख सकते हैं चिकन का कलर चेंज हो रहा है। तो ये देखिए चिकन पूरी तरह से पिंक से वाइट हो गई है। तो इस पॉइंट पे हमें इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करनी है। तो अगर आपके पास में सेलरी हो, सेलरी स्टेम्स, तो वो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप उसकी जगह पे हरे धनिया पत्ते की डंठल भी डाल सकते हैं, अच्छे से वॉश कर कर। मैंने वही डाली है। डालकर मैं इसको अच्छे से मिला दे रही हूँ, इसकी वजह से फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आएगा। अब ये बिल्कुल अच्छे से मिल गई है और जैसे हल्का हल्का ये भुन रहा है ना, चिकन के खुद के मॉइस्चर और जूसेस भी निकल रहे हैं। इसी पॉइंट पे हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो तकरीबन जितना आपको सूप बनाना है, मैं 4 कप सूप बनाऊंगी, तो जस्ट डबल 8 कप मैं पानी ऐड कर रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि ये कुक होगा और ब्रॉथ बनेगा और बहुत अच्छा इसमें सूप बनकर तैयार होगा। तो ये स्टॉक हमारा रेडी होना चाहिए प्रॉपर, जिससे हम 4 कप सूप रेडी कर सकें। तो 2-3 मिनट हाई फ्लेम पे बॉयल आ गया है, इसमें एक बार स्टर कर दीजिए और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है यहाँ पे। चिकन जैसे कुक हो रहा है, बॉयल हो रहा है, तो क्योंकि हमने इसमें ये स्टेम्स डाली हैं जिसकी वजह से फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आएगा। अब देखें तकरीबन मैंने इसको 10-15 मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा आप आधे घंटे कुक कर सकते हैं, लेकिन उतना उससे ज़्यादा नहीं कीजिएगा क्योंकि इतने टाइम तक चिकन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। ये देखिए चिकन बिल्कुल अच्छा सॉफ्ट हो गया है और पानी भी कम हो गया है। तो ये रेडी है। अभी हमें इसको गरम-गरम में ही छान लेना है, जिससे चिकन अलग हो जाएगा और चिकन स्टॉक अलग हो जाएगा। प्लस इसमें जो खड़े मसाले हमने डाले हैं ना, वो निकाल लेना है हाथों से। तो इसको साइड पे कर लेते हैं और अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं।
मैंने सेम कढ़ाई ली है फ्रेंड्स और उसमें मैं ऑयल ले रही हूँ यहाँ पे, तकरीबन वन टेबल स्पून बहुत थोड़ा सा ऑयल लगेगा। और इसमें मैंने वन टीस्पून चॉप लहसुन डाली है। मैंने चार पाँच लहसुन की कलियों को ना हल्का सा चॉप कर लिया है, प्लस वन टीस्पून मैं इसमें अदरक भी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि लहसुन अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है और ये चंक्स में रहेंगे तो मुँह में भी मिलेंगे सूप पीते टाइम। अब ये हल्के फ्राई हो गए हैं तो मैं इसमें तीन चार पीस हरी मिर्चें ऐड कर रही हूँ क्रश कर कर। हरी मिर्चों को आप बारीक कट कर मत डालिएगा, क्रश कर कर ही डालिएगा, क्योंकि क्रश करने की वजह से इसमें फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आता है हरी मिर्चों का। मैं इसमें कोई रेड चिली या पाउडर या फ्लेक्स नहीं ऐड कर रही हूँ, मैं इसमें ग्रीन चिली क्रश कर कर ऐड करूँगी। प्लस जो भी हीट आएगी ना वो पेपर से आएगा और पेपर बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो अब यहाँ पे मैंने इसमें हाफ अनियन डाली है चॉप कर कर और अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज को मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। हल्का हल्का ये गोल्डन होने की तरफ आया है, उसी पॉइंट पे मैं इसमें अब सब्जियाँ ऐड करूँगी। तो सबसे पहले मैंने लिया हुआ है कैरेट चॉप कर कर, तो दो टेबल स्पून मैंने कैरेट लिया है, कॉर्न लिया है मैंने, कैबेज लिया हुआ है, red green and yellow bell pepper लिया हुआ है थोड़ा थोड़ा वन टेबल स्पून ईच। और अब मैं इन सारी वेजिटेबल्स को अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। यहाँ पे बस हमें इनको सौते कर लेना है जिससे इनका क्रंच बरकरार रहे और हल्का सा ये फ्राई हो जाए तो लहसुन वगैरह का जो फ्लेवर है ना, अरोमा इसके अंदर आ जाए। अब यहाँ पे हमें इसमें नमक ऐड करनी है, सीजनिंग करनी है, तो नमक हस्बे ज़रूरत डालेंगे। मैं यहाँ पे वन टीस्पून ऐड करा, अगर ज़रूरत लगेगी तो और आगे ऐड कर लूँगी, क्योंकि मैंने स्टॉक में भी चिकन को बॉईल करते टाइम नमक डाली है, तो यहाँ पे सब्जियों के लिए नमक डाला है। अब इसमें मैं इसको अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें एक इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ जिसकी वजह से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये है मैगी का मसाला है मैजिक, मैंने एक सैशे लिया हुआ है फ्रेंड्स और ये मैंने डाल दिया। साथ में मैं red chilli sauce one teaspoon add कर रही हूँ इसमें और इसी के साथ मैं इसको अच्छा फ्लेवर प्लस कलर देने के लिए सोया सॉस ऐड कर रही हूँ। ये डार्क सोया सॉस मैंने इसमें वन टीस्पून ऐड करी है और अब मैं इसको बहुत अच्छे से मिला दूँगी। तो यहाँ पे जो टेस्ट मेकर मैंने यूज़ किया है ना फ्रेंड्स, उसमें भी नमक होता है, तो नमक बिल्कुल परफेक्ट आएगा, इसीलिए नमक मैंने वन टीस्पून ही डाला था। और अब जब ये अच्छे से मिल गई है तो मैंने चिकन स्टॉक यहाँ पे ऐड कर देना है इसमें। तो सारा जो चिकन का पानी था ना वो यहाँ पे डाल दिया मैंने। डाल कर मैं इसको लगातार फ्लेम हाई कर कर इसमें बॉयल आने देती हूँ। ये देखिए ढककर मैंने इसको कुक कर लिया और इसमें बॉयल आ गया है। तो आप ये देखें जब इस तरह का अच्छा सा रोलिंग बॉयल आ जाए ना तो आप इसको एक दो बार चलाते रहें जिससे जो सारे फ्लेवर्स हैं वो आपस में मिल जाएं और बहुत अच्छा यमी सूप रेडी हो। ये सूप बहुत ही डिलीशियस बनता है फ्रेंड्स। तो अभी तो सर्दियाँ शुरू हो गई हैं, आप एक बार इस सूप को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। बहुत आसान है बनाने में। इसी पॉइंट पे मैं इसमें हमारा बॉईल किया हुआ चिकन भी ऐड कर दे रही हूँ। चिकन में से मैंने जो सारे मसाले थे ना वो डिस्कार्ड कर दिए हैं, तो उसका ख़ास ख्याल रखें क्योंकि मुँह में वो आने नहीं चाहिए। और साबुत खड़े थे तो वो मैंने ईज़िली निकाल दिया, अच्छे से आप निकाल सकते हैं आसानी से। और अब यहाँ पे इसको हमें अच्छे से चला लेना है, लेकिन अभी ये सूप बिल्कुल पतली है, इसमें हमें थिकनिंग एजेंट ऐड करना है जिसकी वजह से ये गाढ़ी होगी। जिसके लिए मैंने दो टेबलस्पून स्लरी बनाई है। तो मैंने लिया यहाँ पे कॉर्नफ्लावर, उसमें पानी डालकर ये मिक्स कर कर यहाँ पे डाला है। फ्लेम हाई रखिएगा और जैसे जैसे आप इसको चलाते जाएंगे ना वैसे वैसे ये सूप गाढ़ा होता जाएगा। और सूप को गाढ़ा करने के लिए सिर्फ कॉर्नफ्लावर ही यूज़ करना है आपको। और देखें ये बिल्कुल अच्छा गाढ़ा हो गया है। गार्निश कर रही हूँ मैं हरे धनिया के साथ में। अगर आपको फ्लेवर चक्कर देख सकते हैं आप, कुछ भी कम लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। बहुत परफेक्ट कलर भी है और बहुत टेस्टी यमी सी सूप रेडी हो गई है। ये देखें सारे वेजिटेबल्स के साथ में चिकन का जो ब्रॉथ है बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड, डिलीशियस लगता है। आप एक बार ये इजी सिंपल चिकन सूप बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। बिल्कुल फ्लेवर से भरा हुआ है, टेस्टी सा है और यमी लगता है। तो अब मैं सूप बोल्स में इनको निकाल लेती हूँ। तो आप भी एक बार इस सूप को मेरे तरह से ज़रूर बनाकर देखिएगा। अगर आपको रेस्टोरेंट में जाकर सूप पीना पसंद है फ्रेंड्स, तो घर पे आप मेरे मेथड से इस सूप को एक बार ट्राई कीजिएगा। जो मैंने इसमें टेस्ट मेकर डाली है ना, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप एक बार बनाकर देखें। तो उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप इस सूप को अपने घरों पे ट्राई करेंगे। सभी को पसंद आएगी। बहुत ही बैलेंस्ड है इसका टेस्ट, सारे फ्लेवर्स इसमें बहुत ही मज़े का है और बहुत अच्छा टेस्ट देता है। ये चिकन सूप अपने आप में ही कंप्लीट है क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स भी हैं प्लस चिकन बाइट साइज़ में है, तो बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है। तो एक बार आप इस सर्दी के मौसम में ये चिकन सूप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बेहद पसंद आएगा। खुद भी बनाइए, सभी को खिलाइए और सब के साथ में रेसिपी शेयर कीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक बार इसको लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर कर दीजिएगा। ट्राई करते हैं तो अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसी तरह की लेटेस्ट रेसिपीज पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल नोटिफिकेशन का आइकन ज़रूर क्लिक कीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.